नमस्कार साथियों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, मध्य प्रदेश शिक्षक अध्यापक कर्मचारियों की हड़ताल आंदोलन को लेकर बड़ी खबर है। सोमवार को होगी समीक्षा बैठक। अध्यापकों के आंदोलन से मुख्यमंत्री की बढ़ गई है टेंशन। देर रात शिक्षा मंत्री के साथ बैठक में पाँच प्रमुख मांगों पर सहमति बन गई है और आज का दिन निर्णायक हो सकता है कि कर्मचारियों की संख्या बढ़ती है तो सोमवार को कैबिनेट बैठक करके पाँच प्रमुख मांगें मान ली जाएँगी और यदि संख्या नहीं बढ़ती है तो इसी प्रकार से इनका आंदोलन चलता रहेगा और शिक्षक अध्यापक धरना स्थल पर बैठे रहेंगे कम संख्या में। विस्तार से पूरी खबर आपको बताने वाले हैं कि कल क्या हुआ है। मुख्यमंत्री ने देर रात तक बैठक बुलाई थी और आधे घंटे तक बैठक चली थी। उस बैठक की पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं और उस बैठक के बाद क्या निर्णय लिया गया है और क्या कहा गया है ये भी जानने वाले हैं। तो आप लास्ट देखें, आप अध्यापक शिक्षक हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और इस पर अपने विचार लिखें, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और धरना स्थल पर अधिक संख्या में पहुंचे। आज रविवार है, तो चलिए शुरू करते हैं, जान लेते हैं let's go. Madhya Pradesh में पुरानी पेंशन की बहाली पर आज़ाद अध्यापक शिक्षक संघ के आंदोलन का व्यापक असर अब पूरे प्रदेश में दिखने लगा है। यही कारण है कि प्रदेश के कई जिलों में स्कूलों में ताले लटके हुए हैं। इसके अलावा इस आंदोलन का असर इतना गहरा हो गया है कि मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान अब दबाव में आ गए हैं और यही कारण है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम के खत्म होने के बाद तुरंत मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान भोपाल पहुँचे और भोपाल पहुँचते ही उन्होंने शिक्षा मंत्री और कैलाश विश्वास सारंग को देर रात तक बैठक के लिए बुलाया और बैठक में उन्होंने कर्मचारियों के आंदोलन को लेकर पूरी रिपोर्ट अधिकारियों की तरफ से जो भेजी गई थी उसके बारे में समीक्षा की और उसके बाद शिक्षा मंत्री कैलाश विश्वास सारंग से इस मामले पर विस्तार से चर्चा की। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान केंद्रीय कार्य समिति की तरफ से उठाए गए सवाल के बाद शिक्षा मंत्री कैलाश विश्वास सारंग को इस बात पर चर्चा के की है कि अगर इस तरीके से आंदोलन कर्मचारियों का चलता रहा तो प्रदेश को भारी नुकसान होगा और साथ ही हम इन कर्मचारियों के ऊपर कोई बड़ा एक्शन भी नहीं ले सकते। लिहाजा इन कर्मचारियों ने अपनी छह सूत्री मांग रखी है, उनमें से अगर हम पांच मांग मान लेते हैं तो संभव है कि कर्मचारियों का आंदोलन खत्म कर दें और हम कर्मचारियों के ऊपर एक दबाव बना सकते हैं कि हमने आपकी प्रमुख छः मांगों में से पांच मांगों को मान लिया है, अब आप हमारी बात मान करके अपना आंदोलन खत्म कर दीजिए। इस बात पर कैलाश विश्वास सारंग ने कहा कि इस मामले पर थोड़ा सा हमें कैबिनेट के बाकी सभी मंत्रियों से भी मंत्रणा कर लेनी चाहिए कि इस मामले पर क्या एक्शन लिया जाना चाहिए, क्योंकि यह मामला गंभीर हो गया है। और ऐसे में अगर हम कर्मचारियों को लेकर कोई फैसला अकेले लेते हैं तो जाहिर सी बात है कि आगे कोई और समस्या पैदा ना हो जाए। ऐसे में बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान कर्मचारियों के आंदोलन को लेकर के सोमवार को बड़ी एक समीक्षा बैठक कर सकते हैं और कैबिनेट की बैठक के जरिए मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान आंदोलित में कर्मचारियों को मनाने के लिए उनके पाँच प्रमुख मांगों को स्वीकार करते हुए पूरा करने की हरी झंडी दे सकते हैं। दरअसल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चाहते हैं कि चुनाव से पहले कर्मचारियों का आंदोलन किसी भी तरीके से खत्म करवा लिया जाए, लेकिन इस एक बात मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान को भी अब समझ में आ गई है कि कर्मचारियों के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती की हालात बिगड़ सकते हैं और इसका खामियाजा हमें आगामी विधानसभा चुनाव में भी भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि जैसे हम इन कर्मचारियों पर एक्शन लेंगे बाकी भी कर्मचारी इनके साथ जुड़ जाएँगे। और यही कारण है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने केंद्रीय कार्य समिति के भेजे गए जवाब में भी इस बात का जिक्र किया है कि कर्मचारियों के आंदोलन को खत्म करवाने के लिए लगातार प्रयासरत हैं और इसके बारे में पूरी रूपरेखा तैयार कर रहे हैं। इसके अलावा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हो सकता है कि कैबिनेट की बैठक से पहले एक बार फिर से अपने आला दर्जे के अधिकारियों से बैठक करके कर्मचारियों के आंदोलन की स्थिति का जायजा लेंगे। लेकिन कैबिनेट की बैठक सोमवार को करने के पीछे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के पीछे एक सोची समझी रणनीति है, क्योंकि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इस बात का अंदाज़ा लगा लेना चाहते हैं कि रविवार को छुट्टी है और छुट्टी के दिन कितनी संख्या में कर्मचारी आंदोलन में भाग लेते हैं। और खासकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इस बात का पता लगाने की कोशिश भी करेंगे कि क्या छुट्टी के दिन जब कर्मचारियों के पास कोई भी सरकारी काम नहीं होगा तो क्या वह इस आंदोलन को समर्थन देने के लिए आंदोलन स्थल पर जाएंगे, और अगर आंदोलन स्थल पर आ रहे हैं तो कितनी की संख्या में आ रहे हैं, क्योंकि रविवार के दिन सभी कर्मचारी छुट्टी पर रहेंगे। और ऐसे में अगर भारी संख्या में कर्मचारी प्रदेश के अलग अलग जिलों में इकट्ठा होते हैं और आंदोलन की संख्या बढ़ती है तो फिर कैबिनेट की बैठक उसी मुद्दे पर शुरू होगी और इस मुद्दे पर ध्यान दिया जाएगा कि क्या कर्मचारियों की पांच प्रमुख मांगों को मान लेना चाहिए। यानी रविवार के दिन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान अधिकारियों के जरिए इस बात का नब्ज टटोलने की कोशिश करेंगे कि अगर कर्मचारियों की संख्या आंदोलन में बढ़ती है तो उसके बाद उस हिसाब से फैसला कैबिनेट में लिया जाएगा। ऐसे में आंदोलित कर्मचारियों के लिए चुनौती यह होगी कि अगर वह मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पर दबाव बनाना चाहते हैं तो आज रविवार के दिन कर्मचारियों की संख्या में इजाफा करना होगा, क्योंकि अगर कर्मचारियों की संख्या बढ़ती है तो जाहिर सी बात है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को भी पर भी दबाव बढ़ेगा। और यही बात मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जान लेना चाहते हैं कि कैलाश विश्वास सारंग और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के बीच तकरीबन आधे घंटे की बैठक चली और इस बैठक में इन मुद्दों पर चर्चा की गई, कर्मचारियों को लेकर के अंतिम निर्णय लिया जाए। तो अब देखना होगा कि शिक्षक, कर्मचारी, अध्यापक कितनी संख्या में आज रविवार को जुटते हैं। यदि जुटेंगे तो उनकी मांगें पूरी हो जाएंगी, नहीं तो इसी प्रकार से धरना स्थल पर बैठे रहेंगे कम संख्या में। तो दोस्तों, यदि आप मध्य प्रदेश के शिक्षक अध्यापक हैं तो इसका समर्थन करें और हम भी आपका समर्थन कर रहे हैं, आपकी वीडियो कवरेज दे रहे हैं आपके आंदोलन को। तो दोस्तों, इसके लिए आप एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने विचार लिखें और ज़्यादा इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अधिक से अधिक संख्या में कर्मचारी, शिक्षक, अध्यापक जुड़ सकें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।